Smart technology Gyan के साथ अप टू डेट रहने के लिए सबसे पहले इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, इस सब्सक्राइब वाले बटन को दबाकर, और साथ ही साथ इस बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें सबसे पहले वीडियो देखने के लिए। Thank you. Hello friend, आपका एक बार फिर से welcome करता हूँ Smart Technology Gyan में। और आप आज इस वीडियो में जानेंगे कि आपके आधार कार्ड के साथ कौन कौन से बैंक लिंक हैं और कब लिंक हुए हैं, पूरी डिटेल के साथ। तो वीडियो कंटिन्यू करने से पहले फ्रेंड एक आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस तरह का सब्सक्राइब का बटन है, उसको जल्दी से दबा लीजिए सबसे पहले वीडियो देखने के लिए। होगा क्या कि जब भी हम कोई वीडियो अपलोड करेंगे तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा और वो वीडियो आप आसानी से देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। तो सबसे पहले आपको ब्राउज़र ओपन करना है, गूगल कोई भी ब्राउज़र, और उसके सर्च बार में टाइप करना है U I D A I resident. जी हाँ, ये एक आधार का पोर्टल है, ठीक है। तो आपको जैसे ही आप ये टाइप करेंगे और सर्च करेंगे तो देखिए सबसे टॉप पर residence portal U I D A I का वेबसाइट आएगी, तो आपको उस पर क्लिक करना है। ये ऑफिशियल वेबसाइट है आधार की, तो यहाँ से आप जाके सारी डिटेल चेक कर सकते हैं और मैं आपको दिखा दूंगा स्टेप बाय स्टेप। तो जब इसको ओपन करेंगे तो इसका कुछ होम पेज कुछ इस तरह से ओपन होगा और यहाँ पे जब आप इसको थोड़ा सा ड्रैग करेंगे नीचे तो आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा, जी हाँ, check Aadhaar bank account linking status, check Aadhaar bank account linking status. जी हाँ, यहाँ पर क्लिक करके आप जान सकते हैं, देख सकते हैं कि आपके आधार कार्ड के साथ कौन कौन से बैंक लिंक हैं और कब लिंक हुए हैं और वो एक्टिव है या एक्टिव नहीं है। तो चलिए इस पर क्लिक कर देते हैं। जब इस पर क्लिक करेंगे तो ये इस तरह का पेज ओपन होगा। ये देखिए Aadhaar Linking, ये ऑफिशियल वेबसाइट है आधार की। तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, आधार नंबर और सिक्योरिटी कोड। तो यहाँ पे आपको अपना आधार कार्ड नंबर डालना है, जो आपका आधार कार्ड नंबर है वो आपको यहाँ पे टाइप करना है। तो चलिए मैं टाइप कर देता हूँ आधार कार्ड और आपको दिखा देता हूँ दिखा देता हूँ कि कैसे दिखाता है, ये पूरा प्रोसेस शो होता है। तो यहाँ पे मैंने आधार कार्ड नंबर अपना डाल दिया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे कुछ सिक्योरिटी और प्राइवेसी के चक्कर में मैंने इसको थोड़ा सा हाइड कर दिया है और यहाँ पे जो जो कोड है मैंने वो डाल दिया है। और जैसे सेंड ओ टी पी पर क्लिक करेंगे तो देखिए इस तरह का आपके पास मैसेज आ जाएगा कि आपके नंबर जो रजिस्टर्ड है इस आधार कार्ड के साथ उस पर ओ टी पी सेंड हो गया है। तो मेरे पास ओ टी पी आ गया है। तो यहाँ पे देखिए राइट साइड में एंटर ओ टी पी का ऑप्शन है, तो यहाँ पे मेरे को ओ टी पी डालना है। जी हाँ, जो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओ टी पी आएगा वो यहाँ पे ओ टी पी आपको टाइप करना है। जब यहाँ पे एंटर ओ टी पी का जो ऑप्शन है यहाँ पे आप ओ टी पी डाल देंगे। ओ टी पी का मतलब होता है वन टाइम पासवर्ड। जी हाँ, ओ का मतलब वन, टी का मतलब टाइम, P का मतलब पासवर्ड, वन टाइम पासवर्ड। ये तीस मिनट तक वैलिड रहता है, अगर आपने तीस मिनट तक नहीं डाला तो वो एक्सपायर हो जाएगा वन टाइम पासवर्ड। तो ये डाल के जैसे आप नीचे ड्रैग करेंगे तो यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन आएगा, तो लॉगिन पे आपको क्लिक करना है। और जैसे लॉगिन पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए आपके सामने आपके जो जो आधार कार्ड के साथ आपका अकाउंट लिंक है वो सारा दिखा देगा। तो मेरा जो आ, मैं आपको दिखा रहा हूँ एक एग्जांपल मेरा मान लीजिए, तो मेरा एक ही अकाउंट इसके साथ बैंक अकाउंट अपने आधार कार्ड के साथ लिंक है। तो ये देखिए यहाँ पे उसका आधार नंबर दिखा दिया, बैंक लिंकिंग स्टेटस एक्टिव है और बैंक लिंकिंग डेट कब लिंक हुआ और बैंक बैंक का नाम कौन सा बैंक है। तो ऐसे ही आप भी अपने आधार कार्ड के साथ कौन कौन से बैंक लिंक हैं वो इस आसान स्टेप के थ्रू पता कर सकते हैं। बहुत ही आसान तरीका है। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसा लगा लाइक ज़रूर कीजिएगा और ये एक अच्छी इन्फॉर्मेशन है, अपने फ्रेंड्स और दूसरों के साथ भी शेयर कीजिएगा। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। और अगर कुछ आपको डाउट्स है, कुछ क्वेश्चन है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। Thank you.